लेकिजी आप लगनाओ आएंगे तो बहुत आपको डिलिशिस खाना तो मिलेगा लेकिन एक और चीज जो आपको ज़रूर एक्सपीरिंच करनी चीए वो है यह बड़ा इमामबारा जो 1784 में नवाब असादुद दौला ने बनाया था हाँ हाँ और लगनाओ पे जो भी आता है वह यहीं पौन जाता है हम जब यहां पर आए तो हमें कक्री Okay तो बेशक अब हम दोनों है तो अंदर देखके चलते हैं और देखते हैं कि कि अंदर क्या है वैसे अभी तक खबर यह है कि दुनिया के लाजस्ट हॉल्स में से एक है जिसमें ना कोई बीब है ना कोई गडर है बस ऐसे वह इंटेट्वाइन करके उसको खड़ा किया गया है तो काफी आर्किटेक्शनल मावल है और यह है इमाम बड़ा यहां पर अभी ट्षिन में खूफे दोटने खड़ाइज ने चलेगा जिए अंदर चलिए आप कुछ कह आएं भाफ यह अच्छा लागा बहुत अच्छा लगाई अच्छा लगा संदर जEGा लगा वारर ओन तब्हां अधा़ा बहुत्धा बहुत बहुते बहुत अच्छा अच्छा वां याद नहीं आरहा है. मैयोर. मैयोर. वो. वो. अचा चली अजरी एंदर चलीए क्या चर रहे हैं. यहाँ से शुरू कीजिए. नहीं से स्केल प्रफिए जिलगाएखा. मैं जरा गया आता हूँ. आप आगे यह सब्सक्राइब कोई नाये, मुझे आउट कर दीजे अब आप नजारा इजोई किए जेए तो यह दाम जारे है उदर है क्या आपको पता है क्या अभी देखे जो ही यह बड़ा इमामारा यह बहुत एक स्पेशल जगह है कोई यह मॉजोलियम नहीं यह मॉस नहीं यह एक जाइंट कोट्याड है और जिसमें कोट्याड के यह बहुत बड़ी बिल्डिंग है और इसका जो आगे डिटेल करना है वो आगे जाके हम थोड़ा पता करें आपके लिए ठीक है तो मैं कट करता हूं और आ कि खुड़ी सेफ्टी जा तो बहुत जरूरी गूंद खा induced को अगे कि यह पर अंदर जाते है आपको क्या मिल सकता है या नहीं मिल सकता है कि तो बाई सांध देंग जी दर दिल धाम के मैठें क्योंकि यहां पर जब अंदर जाएंगे एक हजार चौबीस रास्ते अंदर है बूल भूलया किसी रास्तर से आप नीचे गर जाएंगे किसी रास्तर अपर गिर गाएंगे कि उपर नहीं किर सकते हैं नीचे किरेंगे या गुम हो जाएंगे और गुम हो जाएंगे तो कभी आप मिले किनी किसी को तो आप काई साल बात दखलेंगे लबी दाड़ी के साथ और अगर आप आद्मी है तो आपकी मुझ भी हो तो बहुत टेंजरस है तो ध्याद एगा गा वाँ यह वी ब्यूटी है यह भी ब्यूटी है यह थोड़ा झृखन अब बंगिर भी भूट दॉन भी भाट कुछ यह है पांच चीज़े और कांगे बेट के हम लोग अंदर जा रहे हैं देखेंगे और और क्या दिखता है डिख ल को बिलता है दिखने कि ओ ए लिग और येईसकी खासमाद यह है, जब यहा से देखें तो आपको दिखेंगे तीन गेट और चार स्टोरी मंजिल और उस तरह से देखेंगे एक गेट और एक स्टोरी मंजिल और इसका नाम रोमी दर्वाजा, क्यो है भाई? तरही जगह है, तो रोमी दर्वाजाब है यहां हो सकता है कि जो बहुत फेमस पोरेट थे, रोमी उनके नाम से रोसकता है यह यह पर लोग यह भी बोलते है कि इसके जो अर्किटेक्ट थे वो रोम श्यायते हैं जान से पेटना भाई, बोला ना कर जाए अहाँ जाँ जी लगना हुआ लगना हुए जोड़ा गारी में घुमने का मदा है कुछ और है क्यों भाईसाब इसलिए इसको रोमी दर्माजा भी कह सिखते है क्योंके हम जो है ना अगलेस पे जो भूमने को कहते है रोमिंग दर्माजा भी उसी तक अभी आप इस जाएंगे फिर आप इदर जाएंगे आप रोमेंगी करते ने और हमारे पिछे है एक और अर्किटेक्ट्रल मार्वल उसको कहते है है हुसेनाबाद क्लॉक टावर या गंटागर जो मोडल किया गया है लंडन के फेमोस बिग बेंट टावर के बाद यह बनाता 1881 में और कहते हैं यह 220, 220 चा 221 फीट पूचा है और इसके आगे जाएंगे अगर आप यह गोड़ा गाड़ी में तो इसकी सवाली में आता है सतकंडा और फिर स्थाही तलाफ तो यह दो और ची यह दो से तीन गंटे दो रखते ही चाहिए हमारे बास थोड़ा गम है क्योंके भूफ जादा लगी है ताइम से यह दाब है क्लोक टाउसे नहीं अरे टाइम दिया ते किसी और को मिलने के लिए ओ ओ ओ ओ अईसा आप जाना पड़ेगा जाना पड़ेगा अगले बड़े प